राशी ने क्या खूब कहा है कल को आशान बनानी के लिए कल को आशान बनानी के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी होगी नमशकार मितरो राधे राधे स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल डी एमार राशी फल मैं मितरो आज हम बात करने जा रहे हैं तोला राशी वाले लोगों की तोला राशी वाले लोगों का 29 दिशंबर दिन मंगलवार कैशा रहने वाला है मित्रो आज हम इस वीडियो में आज तोला राशी वाले लोगों का परिवारिक जीवन कैशा रहेगा और उनका बिजनिस वेवपार कैशा चलेगा उन लोगों का दिन कैशा रहेगा मित्रो आज हम इस वीडियो में आज का शंपूर राशी फल बताएंगे और मित्रो आपकी भी तुला राशी है तो वीडियो को पूरा देखें मित्रो आज मंगलवार है बजरंग वली महराज का दिन है घर पर रहकर बजरंग वली महराज की पूजा अर्चना करें मित्रो और कमेंट में जह बजरंग वली महराज लिखें बजरंग वली महराज आप शवी की मनुकामना पूरी करेंगे मित्रो और वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और और पर सिलेक्ट कर लें ताके हमारी शवी वीडियो आप तक सब्से पहले पहुचे मित्रो अब बात करते हैं आज की चाड़क किनिते ग्यान के बारे में आज चाड़क की जी कहते हैं कि लंबे नाखून वाले सियर भालू बाग आद पर भरोशा नहीं किया जा शकता क्योंके उनके शामने आप इस बात के अग्रत सित नहीं हो शकते कि वो कुछ नहीं करेंगे इसलिए उन पर भरोशा या विस्वास नहीं करना चाहिए इसलिए अंत में विस्वास खो दे दे हैं और चाड़क की जी कहते हैं यदि आप कोई नदी पार करना चाहते हैं तो आपको किशी ब्यक्त से यह करने का बरोशा नहीं करना चाहिए कि नदी के ब्यक्त गहराई कितनी होगी मित्रो यही था आज की चाड़क की नीती का ग्यान पशंद आया हो तो लाइक करें अब बात करती हैं आज के पाचंग के बारे में आज का पाचंग 29 दिशंबर दिन मंगलवार है तिथी है पूने माम नचत्र चल लहा है म्रगशिरा रित चल लहा है हैमंत पच्छ चल लहा है शुक्ल पच्छ आज शूरियोदय होगा च्छे बजकर 42 मिनट पर और शुरियास तो होगा च्छे बजकर 36 मिनट पर आज का शुब शमय 10 बजकर 11 मिनट से 12 बजकर 8 मिनट पर आज का शुब शमय दो बजकर 32 मिनट से 4 बजकर 18 मिनट तक आज तुला राशी वाले लोगों की बागशाली शंक्या शात है और बागशाली दिशा दच्छड है और बागशाली रंग नारंगी है मित्रों अब बात करते हैं आज के संपूर राशी फल के बारे में राशी आज आप घर में खुशी बरा दिन गुजरेगा खुशी के लिए ये जरूरी नहीं है कि आप बाहर पैशा खर्च करके मजा लें अपनों के साथ कुछ अच्छा शमय ब्यतीत करेंगे ये पल आपको बहुत खुशी देंगे आज आपको कुछ नया शीकने को मिलेगी जिन्दगी हमें हर मोड पर कुछ नया सिखाने को देगी इसलिए जीवन की हार की चुनोती में कुछ न कुछ सीखने लेने चाहिए वैसे ही आपको नए नए अनुभव करना आपको बहुत पशंद है आज सहित पढ़ने से आपको लाब मिलेगा आप आज अपने किशी पुराने बिछडे दोस्त से मिल शकते हैं यह आपको अपने पुराने रॉमांटिक रिष्टों काफिर से जगाने का मौका देगी भवनात्मक इस रिष्टे बरावरिश के लिन दिन से चलते हैं तो ला राशी वाले लोग बहुत से रिस्तों में उलजे रहते हैं मित्रो यही था आज की राशी का राशी फल पशन्द आया हो तो लाइक करें शेयर करें शब्सक्राइब करें और ओल पर शिलेक्ट कर लें ताके हमारी शवी वीडियो आप तक शबशे पहले पहुचे मित्रो